तो इस वीडियो में जो हम प्रीमियर लीग का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा Tottenham Hotspurs वर्सेस Watford के बीच। मैच का वेन्यू होगा टॉटनम। शाम को 6:30 पीएम पे मैच स्टार्ट होने वाला है। अब दोस्तों टॉटनम एक बहुत टॉप का क्लब माना जाता है प्रीमियर लीग में, हर सीजन टॉप 5-6 क्लब्स में फिनिश करता है। वॉटफर्ड एक न्यूली प्रमोटेड साइड है। ऑल्दो वॉटफर्ड आपको हर दूसरे तीसरे सीजन प्रीमियर लीग में दिख जाएगा, फिर ये क्या होता है रिलीगेट होके सेकंड डिवीजन चले जाता है, फिर वहाँ से जीत के चैंपियनशिप जीत के या जैसे भी प्लेऑफ्स के जरिए ये यहाँ पे प्रीमियर लीग में पहुँच जाता है। तो बहुत इनकंसिस्टेंट क्लब है वॉटफर्ड, आप इन्हें एक बॉटम टेबल का क्लब कह सकते हैं। ऑल्दो इस सीजन वॉटफर्ड ने अपनी स्क्वाड जो है वो स्ट्रॉन्ग की है, कुछ अच्छी नई साइनिंग्स की है, तो उसके बारे में हम आगे बात करेंगे। अभी के लिए इन दोनों क्लब्स ने ऑलरेडी दो दो प्रीमियर लीग मैचेस खेलने हैं। वॉटफर्ड अपना पहला ही मैच 3-2 से एस्टन विला से जीता था, उसके बाद 2-0 से ब्राइटन से हार गया। तो यहीं से पता चलता है कि कितना इनकंसिस्टेंट क्लब है। हालांकि एक करबो कप का मैच भी जीता, लेकिन ये कप मैच है, इसकी बात नहीं करेंगे। टॉटनम के under new manager Nuno Espirito Santo आए और उनके अंडर में टॉटनम ने बहुत इंप्रेसिव परफॉर्मेंस किया है। अब तो एक बहुत पॉजिटिव न्यूज़ भी आ गई है कि हैरी केन इस सीजन टॉटनम में ही स्टे करने वाले हैं, जो कि सबसे बड़ा और विक्ट्री है टॉटनम के लिए मैं कहूँगा, क्योंकि अगर हैरी केन मैन सिटी चले जाते तो मेरे अकॉर्डिंग टॉटनम बहुत वीक हो जाती। तो हैरी केन्स का केन का प्रेजेंस ही दोस्तों बहुत बड़ी बात है टॉटनम के लिए। तो फिलहाल के लिए टॉटनम की शुरुआत बहुत अच्छी रही है under new manager Nuno Espirito Santo. शुरुआती दो मैचेस में दो क्लीन शीट है उनकी, दोनों विक्ट्रीज है। 1-0 से उन्होंने मैन सिटी को हरा दिया, एक स्ट्रॉन्ग मैन सिटी साइड को। उसके बाद उन्होंने 1-0 से वुल्व्स को भी हरा दिया। हालांकि बीच में यूएफए कॉन्फ्रेंस लीग के मैचेस खेले हैं, उनकी मैं बात यहाँ पे नहीं करने वाला। तो प्रीमियर लीग की शुरुआत बहुत बहुत अच्छी रही है टॉटनम की under new manager Nuno Espirito Santo. तो अभी के लिए मैं आपको कुछ इंटरेस्टिंग मैच फैक्ट बताता हूँ। तो नंबर वन मैच फैक्ट है, Watford has lost their last seven away Premier League matches, यानी कि ये भी वॉटफर्ड का अवे अवे मैच है प्रीमियर लीग में, और वॉटफर्ड अपने पिछले सात अवे प्रीमियर लीग मैचेस हार चुका है। तो यहाँ पे बहुत मुश्किल होगा वॉटफर्ड को टॉटनम के अगेंस्ट जीत पाना। Watford has conceded at least two goal in their last five Premier League matches, यानी कि जो पिछले पांच प्रीमियर लीग मैचेस वॉटफर्ड ने खेले उसमें हर मैच में एटलीस्ट उन्होंने दो या दो से ज़्यादा गोल कंसीड किए हैं। तो ये एक और मैच फैक्ट वॉटफर्ड के अगेंस्ट जाता है। तीसरा है, Tottenham are undefeated in their last eight home matches against Watford in all competition, यानी कि टॉटनम अपने पिछले आठ होम मैचेस में ऑल कॉम्पिटिशन्स की यहाँ पे बात हो रही है, उसमें अनडिफिटेड है अगेंस्ट वॉटफर्ड। तो यानी कि सभी मैच फैक्ट एक ही तरफ इंडिकेशन कर रहे हैं कि टॉटनम इस मैच में हैवी फेवरेट्स होने वाली है और टॉटनम अपने घर में भी खेल लिया। जिस तरह का उन्होंने पहले दो मैचेस में अंडर न्यूनो परफॉर्मेंस किया है, उसे देख के तो मुझे और ज़्यादा भरोसा है कि टॉटनम ये मैच निकाल लेगी और अब तो हैरी केन भी अब वापसी कर गए हैं। तो overall Tottenham clear cut favourite है, आपका अपोनेंट भी टॉटनम फेवर की टीम लाएगा।
तो हम भी यहाँ पे टॉटनम फेवर की टीम ले जाने वाले हैं। फिलहाल हम प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं, उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल एसएल टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं। Telegram का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए, नहीं तो आप जो है Telegram में at the rate fantasy sports spy search मार के भी ज्वाइन कर सकते हैं। 2.9 के या 3000 के आसपास सब्सक्राइबर वाला चैनल आपको मिल जाएगा, यहाँ से आपको जुड़ के ज्वाइन कर लेना है। इसके साथ ही यूट्यूब चैनल भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए। अब हम आते हैं प्रोबेबल लाइनअप पे, पहले हम टॉटनम की बात करते हैं। तो टॉटनम फेवरेट्स है, तो स्मॉल लीग में हम टॉटनम के मैक्सिमम प्लेयर पिक करेंगे यानी कि सात, और वॉटफोर्ड के पिक करेंगे सिर्फ चार प्लेयर। तो लॉरिस इनके गोलकीपर हैं, चार इनके डिफेंडर होंगे टांगंगा, क्रिश्चियन रोमेरो का मच अवेटेड फुल डेब्यू होने वाला है, एरिक डायर और रेगुलोन। अब ये जो क्रिश्चियन रोमेरो है दोस्तों, ये लगभग 50 मिलियन से भी ज़्यादा अमाउंट में यहाँ पे आए हैं और बहुत बड़ी रेपुटेशन लेके आए। अटलांटा के प्लेयर थे और one of the best midfielder थे लास्ट सीजन सीरी ए यानी कि जो इटालियन लीग होती है, और अभी अभी इन्होंने अर्जेंटीना को कोपा अमेरिका जिताने में भी बहुत हेल्प की है। तो एक बहुत टॉप क्वालिटी जो डिफेंडर है वो न्यूनो ने साइन किया है। अब मुझे इनका डिफेंस और सॉलिड लग रहा है। वैसे टॉटनम का डिफेंस इतना सॉलिड नहीं होता, लेकिन आई थिंक अगर रोमेरो आज स्टार्ट करेंगे तो डिफेंस बहुत सॉलिड होगा और क्लीन शीट का भी अच्छा खासा चांस बन जाएगा। फिलहाल के लिए मिनिमम तीन या मैक्सिमम आप चारों डिफेंडर पिक कर सकते हैं, क्योंकि क्लीन शीट का भी अच्छा चांस है, नहीं तो आप चाहे एक एक्स्ट्रा अटैकर भी ले जा सकते हैं। अभी के लिए इनके डिफेंस में मेरी नंबर वन चॉइस है Sergio Reguilon, former Real Madrid player, offensively बहुत अच्छा प्लेयर है, डिफेंसिव वर्क भी करता है। नंबर टू चॉइस मेरी रोमेरो रहेंगे। आपको सबसे कम सिलेक्शन दिखेगा रोमेरो का, लेकिन ट्रस्ट मी दोस्तों बहुत टॉप क्वालिटी डिफेंडर है, हेडर्स में भी बहुत अच्छा है, क्या भरोसा अपने फुल डेब्यू में रैंडम हेडेड गोल कर दे। टांगंगा मेरी थर्ड चॉइस है, जो डिफेंसिव वर्क ठीक ठाक करते हैं और राइट बैक पोजीशन में खेले तो कुछ कुछ फॉरवर्ड ओवरलैपिंग रन्स भी बनाएंगे, जिससे हो सकता है रैंडम असिस्ट कर दे। फोर्थ चॉइस मेरी डायर है, आपको सिलेक्शन हाई दिखेगा, लेकिन मुझे डायर बिल्कुल पसंद नहीं है। हो सकता है इनके प्लेस में डेविंसन सेंचेज भी खेल सकते हैं। तो अभी के लिए टॉप थ्री चॉइस मेरी ये तीन डिफेंडर है। आप चाहे चारों को पिक कर सकते हैं, क्लीन शीट का भी अच्छा खासा चांस है। ओलिवर स्किप खेलेंगे डिफेंसिव मिडफील्ड रोल में, पिछले सीजन लोन में थे, नॉरिच गए थे, काफ़ी अच्छा किया, अच्छे प्लेयर हैं, लेकिन फैंटेसी वाइज अभी के लिए हो सकता है लॉन्ग टर्म में हम पिक करें, अभी के लिए मैं इग्नोर करूंगा। हाँ, आप जीएल में लो स्कोरिंग टीम में इनको ट्राई कर सकते हैं, डिफेंसिव पॉइंट ये देने वाले हैं। होयबक एक बहुत कंप्लीट मिडफील्डर है, अगर आपको लास्ट सीजन पता होगा मैक्सिमम यानी कि हर टॉटनम मैच में इनको लगभग पिक करते ही करते थे, और अभी डेनमार्क के लिए भी क्या बेहतरीन उन्होंने परफॉर्मेंस किया था यूरोज में, आपको याद होगा ही। होयबर्ग ऐसा प्लेयर है जो डिफेंसिव वर्क बहुत करता है, पासिस बहुत बनाता है और रैंडम असिस्ट करने में भी केपेबल है, असिस्ट पोटेंशियल भी हाई है, दो गोल और चार असिस्ट थे लास्ट सीजन। तो होयबर्ग श्योरली आप कंसीडर कर सकते हैं अपनी स्मॉल लीग टीम में। अब फॉरवर्ड फोर में दो डिफॉल्ट प्लेयर है जो हंड्रेड परसेंट आपको पिक करना चाहिए। एक है हैरी केन, जो कि अब वापसी कर रहे हैं, फुल फ्लो में खेलेंगे क्योंकि अब इनके पास कोई प्रेशर नहीं है मैनचेस्टर सिटी जाने का।
इन्होंने डिसीजन ले लिया है टॉटनम में स्टे करने वाले हैं, तो मेरे अकॉर्डिंग अब वो पुराना वाला केन हमें दिख जाएगा। और जैसे ही ये डिसीजन आया उसके बाद इन्होंने अभी जो कॉन्फ्रेंस लीग का मैच हुआ उसमें दो गोल्स स्कोर किए पाकोस डी फरेरा के अगेंस्ट। तो Harry Kane is back, clear captaincy option होंगे इस मैच में, और ऑन पेनल्टीज भी केन ही है, तो केन मैं हंड्रेड परसेंट रिकमेंड करूंगा। दूसरे प्लेयर है सन, केन के बाद सेकंड बेस्ट प्लेयर है, ऑलरेडी एक गोल मार चुके हैं, वो भी मैन सिटी के अगेंस्ट मारा था, क्या सोलो बेहतरीन गोल था, अगर आपने नहीं देखा तो हाईलाइट्स देखना, क्या मस्त गोल मारा था। पिछले सीजन तेईस गोल चौदह असिस्ट सन के केन के थे, सत्रह गोल दस असिस्ट सन के थे। तो ये दोनों ही एक safe captain vice captaincy option रहने वाले हैं। आई थिंक मोस्टली बंदे सन को कैप्टन करेंगे क्योंकि इनका सिलेक्शन मैं देख रहा था हाई है, लेकिन Kane captain, Son captain, Son vice captain ये ज़्यादा बेहतरीन ऑप्शन हमारे लिए रहेगा। अब बात करते हैं बर्गवाइन की। दोस्तों बर्गवाइन बहुत हिट एंड मिस प्लेयर है, ऑल मैं देख रहा था न्यूनो इन पे ट्रस्ट कर रहे हैं, इनको मौके दे रहे हैं, लेकिन बर्गवाइन ऐसा है एक मैच अच्छा जाता है तो अगले दो तीन मैचेस फ्लॉप रहते हैं। आई थिंक जीएल में ट्राई करना, आप चाहें तो जीएल में एक टीम में इनको कैप्टन भी कर सकते हैं, क्योंकि हो सकता है अगर टॉटनम वन जीरो से जीते वो रैंडम गोल बर्गवाइन का आ जाए, तो बर्गवाइन को अभी जीएल में ट्राई कर सकते हैं। हो सकता है इनके प्लेस में लूकस मोरा स्टार्ट करे, उन पर भी मैं उतना ट्रस्ट नहीं करता। अब बात करते हैं डेली अली की। अब दोस्तों डेली अली ने ना लास्ट सीजन सरप्राइज किया पेनाल्टी लेके। आई थिंक पिछले एक दो सीजन से फ्रीज थे, इनको ज़्यादा मौके नहीं मिलते थे अंडर जोसे मोरिनियो, लेकिन इस सीजन न्यूनो इन पे बहुत ट्रस्ट कर रहे हैं और मेरे अकॉर्डिंग इनका रीबर्थ हुआ है, रिजुविनेट हुआ है इनका करियर इस सीजन से। अगर इनको लगातार वैसे मौके मिलते हैं जैसे पोचेटिनो दिया करते थे, तो डेली अली एक कंप्लीट अटैकिंग मिडफील्डर है, बहुत गोल असिस्ट करने वाला है प्रीमियर लीग में। अभी के लिए सिलेक्शन हाई है, श्योरली मैं ट्रस्ट करूंगा, लेकिन अगर आप देखना ना आज से दो तीन सीजन पहले के स्टेट देखना अली के, आई थिंक ट्वेंटी सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन या उससे पहले के स्टेट देखना तो आपको दिखेगा ये बंदा पोचेटिनो जब इनके टॉटनम के मैनेजर थे तब अली, एरिक्सन, केन ये लोग ऐसे इनकी इलेवन होती थी, तो 10-10 गोल 12-12 असिस्ट ऐसे करके इनके परफॉर्मेंसेस आते थे हर सीजन में। तो एक प्रूवन गोल स्कोरर है अली, जो कि आउट ऑफ कॉन्फिडेंस था, लेकिन हम न्यूनो इन पे ट्रस्ट कर रहे हैं। आई थिंक ये धमाल मचा सकता है इस सीजन अगर इनको रेगुलर मौके मिलते हैं तो। तो अली अभी के लिए इनको भी सजेस्ट करूंगा। अब दिक्कत कहाँ आएगी, अब मान लीजिए आप चार डिफेंडर ले आ रहे, छह प्लेयर हमारे केन और सन हो गए, तो मे बी आपको अली होइबर्ग में किसी एक के साथ जाना होगा। अगर आप अली पे ट्रस्ट नहीं करते तो होइबर्ग के साथ जाइए, ज़्यादा सेफ रहेंगे। अगर आप अली पे ट्रस्ट करते हैं आप होइबर्ग ड्रॉप करके अली के साथ जा सकते हैं। तो ओवरऑल ये टॉटनम की प्रोबेबल इलेवन थी। यहाँ से मैंने आपको लगभग सभी प्लेयर्स के बारे में एक्सप्लेन कर दिया और ये इनके इस सीजन और लास्ट सीजन के स्टेट है। अभी के लिए अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर रिमाइंड दिला देता हूँ, इस मैच की फाइनल एसएल टीम और सभी फुटबॉल मैचेज हम Telegram Channel में कवर करते हैं, तो Telegram का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए, नहीं तो आप जो है Telegram में at the rate fantasy sports spy search मार के भी ज्वाइन कर सकते हैं। टू पॉइंट नाइन के या थ्री के से ज़्यादा सबसे वाला चैनल आपको मिल जाएगा। सारे फुटबॉल मैचेस, मैक्सिमम मैचेस मैं यहीं कवर करता हूँ। इसके साथ ही यूट्यूब चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसे ही मैचेस के यूट्यूब प्रीव्यू वीडियो इसी यूट्यूब चैनल में पोस्ट करता रहता हूँ। अब हम बात करते हैं वॉटफोर्ड की। कुछ का डाउटफुल है, चालोबा और जाओ पेड्रो बाहर है।
तो अभी के लिए इनकी इलेवन देखें तो बैकमैन इनके गोलकीपर इंपॉर्टेंट होंगे। अभी के लिए मैं इनको पिक करूंगा क्योंकि केन, सन, अली ये सब बहुत ऑन टारगेट लेंगे, तो बैकमैन हमें अच्छे सेविंग पॉइंट्स दे सकते हैं। फिलहाल के लिए अभी के लिए मैं इनके साथ जाऊंगा। चार इनके डिफेंडर हैं, किसी को मैं ट्रस्ट नहीं करता इनके डिफेंस में, क्योंकि अगर टॉटनम बहुत ज़्यादा गोल मारेगी तीन चार पाँच, जिसके लिए वो पूरी तरह से केपेबल है, तो उस केस में इनके डिफेंडर नेगेटिव पॉइंट दे सकते हैं और हाई चांसेस है आपका अपोनेंट भी इनके डिफेंडर पिक नहीं करेगा स्मॉल लीग में। फिलहाल के लिए किसी के साथ जाना है, आप मे बी डैनी रोज के साथ जा सकते हैं, जो कि खुद एक फॉर्मर टॉटनम प्लेयर है और ये उस टीम में खेलते थे जब मैंने बताया अली एरिक्सन ये लोग खेलते थे, जब अली बहुत गोल मारते थे तब डैनी रोज भी उस टीम में खेलते थे। राइट साइड में काइल वॉकर खेलते थे जो अब मैन सिटी में, लेफ्ट में डैनी रोज खेलते थे। अटैकिंग प्लेयर है, ऑल्दो लास्ट एक दो सीजन से बिल्कुल फुटबॉल नहीं खेला, स्टिल अपने फॉर्मर क्लब के अगेंस्ट हाईली मोटिवेटेड हो सकते हैं। अगर स्टार्ट मिलता है मे बी आप डैनी रोज को कंसीडर कर सकते हैं, जो ऑफेंसिवली ज़्यादा वर्क करते हैं, डिफेंसिव उतने अच्छे नहीं है। बाकी और किसी डिफेंडर में मैं ट्रस्ट नहीं करता, ऑल्दो जो इनके सेंटर बैक है हेडर्स में डिसेंट है। अभी के लिए मिडफील्ड में आपको इटोवो अच्छे खासे डिफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं, तो श्योरली आप इनको कंसीडर कर सकते हैं। टॉम क्लेवरली एक बहुत मेन मिडफील्डर है इस टीम का, जो कि एक प्रूवन गोल स्कोरर है। पहले ये मैन यूनाइटेड में भी खेल चुके हैं पास्ट में, और ये अच्छा प्लेयर है जो डिफेंसिव ऑफेंसिव पॉइंट देता है। लेकिन अभी के लिए क्या है ना, इनका सिलेक्शन मुझे बहुत हाई लगा, सॉरी इनका क्रेडिट मुझे बहुत हाई लगा, लगभग 9.5 का था। तो आई थिंक एक टीम में मैंने इनको पिक किया था जहाँ पे मैं थ्री तीन अटैकर सॉरी तीन डिफेंडर चार अटैकर लिया था, उस टीम में मैं आई थिंक इनको पिक नहीं कर पाया था। वो सिनेरियोज में आपको आगे समझाऊंगा जब टीम्स दिखाऊंगा। अभी के लिए एक बहुत मेन प्लेयर क्लेवरली रहने वाले। इमरान लोजा नान्स नाम के क्लब से आए हैं, लीग वन यानी कि फ्रेंच लीग में ठीक ठाक परफॉर्मेंस था वहाँ इनका, डिसेंट सेंट्रल मिडफील्डर है। लेकिन पिछले मैच में क्या है, जल्दी सब्स्टिट्यूट हो गए थे, तो अभी मुझे नहीं पता इनके मैनेजर इस मैच में भी इनको पूरा खिलाएंगे या सब्स्टिट्यूट करेंगे। ऑल्दो लास्ट लास्ट क्लब में इनका परफॉर्मेंस ठीक ठाक था, तो कंसीडर आप कर सकते हैं। इस्माइला सार इस टीम का बेस्ट प्लेयर है और काउंटर अटैक में हॉन्ट कर सकता है टॉटनम को। बहुत बहुत पेसी प्लेयर है, कई बड़े बड़े क्लब्स भी इनके पीछे थे, आई थिंक अब रुकने वाले हैं वॉटफोर्ड में, और काउंटर अटैक में किसी भी अपोनेंट को डिस्ट्रॉय कर सकता है, इतनी पेस है, तो इनको तो मैं श्योरली रिकमेंड करूंगा। अब बात करें डेनिस, इनका मेन नंबर नाइन है, एक गोल एक असिस्ट ऑलरेडी एक गोल दो मैचेस में मार चुका है। लेकिन डेनिस आपको पिक करना है तो आपको इस्माइला सार ड्रॉप करने पड़ेंगे, क्योंकि ये फॉरवर्ड सेक्शन में लिस्टेड है, जहाँ पे हम केन और संतो ड्रॉप नहीं करेंगे तो हमारे पास एक ही स्पॉट बच रहा है, तो देन ओनली आप डेनिस को पिक कर पाएंगे अगर आप सार को ड्रॉप करते हैं। लेकिन आई थिंक मैं सार के साथ जाऊंगा, क्योंकि हो सकता है अभी ट्रॉय डीनी नहीं है तो पेनाल्टी में भी सार हो सकते हैं, क्योंकि लास्ट सीजन जब डीनी नहीं थे तो पेनाल्टी सार लेते थे। तो अभी के लिए रिस्क लेना है, डेनिस पिक कीजिए, सेफ जाना है सार पिक कीजिए। केन सेमा ठीक ठाक प्लेयर है, पिछले सीजन के स्टेट दिखाऊं तो चैंपियनशिप में आई थिंक इन्होंने पाँच गोल पाँच असिस्ट मारे थे और ये डिफेंसिव वर्क भी करते थे। ऑल्दो अभी तक यहाँ इन्होंने प्रीमियर लीग में कुछ ज़्यादा खास किया नहीं, उतना डिफेंसिव वर्क भी नहीं किया, लेकिन अभी भी मैं इनको इमरान लोजा से ऊपर प्रीफर करूंगा। उसका रीजन यह है, एक तो ओपन प्ले से गोल कर सकते हैं, दूसरा यह है लोजा पिछले मैच में 45 मिनट में सब्स्टिट्यूट हो गए थे, तो मुझे नहीं पता कभी भी रैंडम सब्स्टिट्यूट हो सकते हैं, इस वजह से मैं केन सेमा को स्लाइटली ऊपर प्रीफर करूंगा इमरान लोजा के। आप चाहे लोजा के साथ जा सकते हैं, अगर आपको लगता है पूरा खेलेंगे तो आई थिंक लोजा ज़्यादा अच्छे हो सकते हैं। तो ओवरऑल ये वॉटफोर्ड की प्रोबेबल इलेवन थी।
यहाँ से मैंने आपको लगभग सभी प्लेयर सभी सिनेरियोज एक्सप्लेन कर दिए और ये इनके इस सीजन के स्टेट है। लास्ट सीजन के स्टेट मैंने इसलिए नहीं लिखे क्योंकि वो चैंपियनशिप सेकंड डिवीजन के स्टेट थे तो वो मिसलीड कर सकते थे। तो फिलहाल जो मेरी प्रिडिक्शन है, मैं जा रहा हूँ क्लियर कट टॉटनम 2-0 या 2-1, आई थिंक एक गोल वॉटफोर्ड भी स्कोर कर दे, बट मुझे लग रहा है टॉटनम ये मैच निकाल लेना चाहिए। फिलहाल के लिए जो मेरी डेमो रफ टीम है, दो टीम्स मैंने बनाई है, एक 3-4, एक टॉटनम प्रॉपर क्लीन शीट वाली। तो जो मेरी 3-4 टीम है उसमें मैं एक्स्ट्रा टैकल ले गया हूँ, तीन डिफेंडर में टंगंगा, रेगुलॉन, रोमेरो लिए। आप टंगंगा के प्लेस में जो भी खेलता है एरिक डायर या डेविंसन सेंचेस, उनको पिक कर सकते हैं। अली, होयबर्ग, सन और केन मैंने चारों पिक कर लिया और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए सन और केन बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। ये पूरा आप पे, आप सन को कैप्टन करके केन वाइस कैप्टन करते हैं या केन को कैप्टन करके सन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। अभी के लिए यहाँ से मैंने इस्माइला सार लिए, इटीबो और केन सेमा लिए। अब मेरे पास हाफ क्रेडिट और होता तो मैं केन सेमा को टॉम क्लेवरली कर लेता क्योंकि वो 9.5 क्रेडिट के हैं, इस वजह से उनके लिए क्रेडिट नहीं बचा। तो फिलहाल ये मेरी एक टीम है जो एक एक्स्ट्रा अटैकर वाली है, एक मेरी प्रॉपर क्लीन शीट वाली टीम है, उसमें गोलकीपर वॉटफोर्ड के इनके चारों डिफेंडर ले लिए क्लीन शीट के लिए, केन, सन और अली लिए। आप अली के प्लेस में अली को ड्रॉप करके सीधे सीधे होएबर्ग ले सकते हैं जो कि एक बहुत कंप्लीट मिडफील्डर है। अभी अब यहाँ पे मेरे पास क्लेवरली के लिए क्रेडिट बच गया, उनके साथ में गया सार और ईटीवो मैंने पिक किए। यहाँ भी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए केन और सन बेस्ट ऑप्शन है। तो ये दो टीम्स है, आप किसी के भी साथ जा सकते हैं, टॉटनम अटैकिंग या टॉटनम क्लीन शीट, ये पूरा आप पे डिपेंड करता है। तो फिलहाल दोस्तों ये मेरी डेमो रफ टीम थी। जो भी मेरी अपडेटेड फाइनल एसएल टीम होगी, जितने भी मैचेस हैं सब Telegram Channel में मैं कवर करता हूँ, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जरूर ज्वाइन कर लीजिए।